गुड इवनिंग सभी को, आवाज आ रही है? लाइट यहाँ कुछ कम है, थोड़ा बढ़ा दो। आवाज आ रही है सभी को? गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। जल्दी जल्दी जुड़िए, फिर आगे काम बढ़ाएं। अमूल्य, आज दो तरह के रिमाइंडर क्यों लगे हुए हैं? मतलब समझा नहीं, दो तरह के रिमाइंडर का क्या मतलब है? सृष्टि कटियार, दिनेश अग्रवाल, सभी को good evening. Amulya good evening, Nandita good evening. जल्दी से बताइए, आवाज़ आ रही हो तो आगे बढ़ें। मंजीत सिंह, यस, ठीक है, आवाज़ ठीक है, ऑडिबल है। चलिए आइए, आज क्या पढ़ना है? विधेयकों के प्रकार। इसका एक प्रकार तो आप पढ़ चुके हैं, पिछले ही क्लास में हमने साधारण विधेयक के बारे में पूरे उसके प्रोसेस को देख लिया था कि कैसे पास किया जाता है, ठीक है। और अगर आप कहेंगे तो उसको रिवाइज करने के लिए, या आपको समझ में आ गई थी बात साधारण विधेयक वाली, या फिर हम लोग दस मिनट में फिर उसको रिवाइज करके आगे बढ़ेंगे। दोनों में से जो भी आपको मन करे जल्दी से बता दीजिए। साधारण विधेयक के बारे में जो पास करने की प्रक्रिया थी, अगर आप में से कुछ लोग कहेंगे कि उसको दस मिनट रिवाइज करके आगे बढ़ें तो रिवाइज करके भी चल सकते हैं, अदरवाइज आप जाकर उस क्लास को देख ही लेंगे, ठीक है। Jyoti Maurya good evening, Mohan good evening, Rahul Shinde seven edition, seventh edition में जो भी नए चैप्टर्स होंगे उसको तो हम लोग पढ़ ही लेंगे ना, क्यों इतना परेशान है। मैपिंग की क्लासेस भी लो ना सर, मैपिंग की क्लासेस चलती हैं शनिवार को रात में आठ बजे, अगर आप नहीं देख रहे हैं मैप इन न्यूज़, इसके अलावा मैप इन शॉर्ट्स सारे चल रहे हैं। कल मेरी क्लास नहीं आई थी, कल <clears throat> कल एक डिस्कशन आया था कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जो टूटना हो रहा है उसका, उसकी वजह से एक नए ओशन के निर्माण की संभावनाएं क्या हैं, इस पर एक एक्सपर्ट पैनल डिस्कशन हुआ था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। दूसरे क्लास पे जो लिखा हुआ है सिंपल बिल कैसे पास होता है, वो पिछली क्लास थी जो कि हो चुका है।
पी डी एफ डाल देंगे भाई, समय नहीं मिल पा रहा है, पी डी एफ डाल देंगे। चलिए विधेयकों के प्रकार देख लेते हैं। इसके पहले amrit upadhyay zero zero seven Insta और amrit upadhyay zero zero seven Telegram पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। नए बैच की का अनाउंसमेंट हो चुका है तेईस अगस्त शाम छह बजे, तेईस अगस्त को शाम छह बजे। कल बहुत ज़्यादा क्राउड हो गया था आठ बजे सुबह वाले बैच के लिए, तो <clears throat> उसको तुरंत बंद करना पड़ा। पंद्रह अगस्त के का की जो छूट थी उसमें सीट्स सारे फुल हो गए उसके, तो अब एक नया शुरू हुआ तेईस अगस्त को शाम छः बजे से। पी टू आई बैच ही है, प्रीलिम्स टू इंटरव्यू हिंदी में है ही, इंग्लिश और इंग्लिश में भी है। और जैसा मैंने बताया था कि फिर से इसके प्राइस हो गए हैं उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, जो कि कल तक कितने थे, छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो आप चाहें तो अब शाम वाले बैच में अगर एडमिशन लेना है तेईस अगस्त वाले में, तो आप एडमिशन ले सकते हैं। अमृत लाइव कोड यूज़ करना है, उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा। हिंदी में हो, इंग्लिश में हो या फिर इंग्लिश में हो, तीनों ही भाषाओं पर एक ही समय पर शुरू किया जा रहा है, तो फिर आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। प्रीलिम्स टू इंटरव्यू का मतलब प्रीलिम्स में जो पास कर जाएंगे उनके लिए एक स्पेशल सुविधा है, मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम, यानी जो पास कर जाएंगे इस बैच के बच्चे उनको बुलाया जाएगा, यहीं रखा जाएगा चार महीने, मेंस की तैयारी कराई जाएगी और प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक पूरा ही ये डिजाइन किया गया है। ठीक है, चलिए शुरू करें। देखिए थोड़ा सा रिवीजन करके और थोड़ा सा दिमाग में बातें बना लेते हैं। पहली बात हमने देखा कि विधेयक कितने प्रकार के हो सकते हैं। कल भी हमने इस पर बात की थी। विधेयक के प्रकारों की बात करें तो मोटे तौर पर इसको चार श्रेणी में बांट सकते हैं। ठीक है, पहला है ordinary bill, साधारण विधेयक। दूसरा है धन विधेयक। धन विधेयक के बारे में, धन विधेयक में कौन कौन से विषय शामिल होंगे ये बताया गया है अनुच्छेद एक सौ दस में। जैसे टैक्सेशन, कर संबंधित जो भी प्रावधान है, कर को लगाना, हटाना, माफ करना, चेंज करना, उसमें ऑल्टरेशन करना, ये सारे अगर इससे संबंधित कोई विधेयक है तो वो धन विधेयक में काउंट होगा अनुच्छेद एक सौ दस के तहत।
इसी तरीके से सरकार ने मान लीजिए उधार लिया है तो सरकार के उधार से संबंधित, और ऐसे ऐसे सात पॉइंट्स दिए गए हैं जो हम अभी पढ़ेंगे, जिसके जो विषय अगर शामिल हैं विधेयक में तो उसको धन विधेयक कौन तय करेगा कि धन विधेयक है कि नहीं, लोकसभा का अध्यक्ष तय करेगा कि धन विधेयक है या फिर नहीं है। ठीक है, तो उसके सारे प्रावधान हम पढ़ेंगे। एक तरह का विधेयक और है जो है वित्त विधेयक। वित्त विधेयक में भी श्रेणी एक यानी वित्त विधेयक फाइनेंस बिल वन और श्रेणी दो टू की चर्चा की गई है और इसकी चर्चा की गई है आर्टिकल एक सौ सत्रह में। ठीक है, अनुच्छेद एक सौ सत्रह में। इसको भी हम देखेंगे कि भाई धन विधेयक और वित्त विधेयक में क्या अंतर है। आज की जो क्लास है उसका मुख्य विषय यही है कि धन विधेयक और वित्त विधेयक को हम अच्छे से समझ लें और समझने के बाद ये देख लें कि दोनों में अंतर क्या है। इससे सवाल बन जाता है जो प्रीलिम्स में, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं। इसके अलावा एक विधेयक होता है जो संविधान में संशोधन के लिए आता है, जिसे हम कहते हैं संविधान संशोधन विधेयक। कौन सा आर्टिकल है इसके लिए? आर्टिकल तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। इसमें विस्तार से बताया गया है कि संविधान संशोधन विधेयक में क्या क्या चीजें हैं, कैसे पास होगा, राज्यसभा लोकसभा की क्या शक्तियां हैं, राष्ट्रपति क्या कर सकता है, ज्वाइंट सेशन वगैरह के बारे में हम इसमें बात करेंगे आगे। ठीक है, जब इस पर आएंगे तो। ठीक, चलिए अब साधारण विधेयक कैसे पास होता है, उसमें राज्यसभा और लोकसभा के पास क्या क्या शक्तियां हैं, ये सब हमने डिस्कस कर लिया है। फिर भी साधारण विधेयक और इन सब पर हम बात करेंगे। तो साधारण विधेयक की अगर बात करें, उसके पास होने की क्या लेजिस्लेटिव प्रक्रिया है, तो एक बार इसको दोहरा लीजिए। आमतौर पर साधारण विधेयक की कोई अन्य परिभाषा नहीं है। साधारण विधेयक का मतलब हुआ कि जो धन विधेयक नहीं है, ठीक है, जो संविधान संशोधन विधेयक नहीं है, वो सारे विषय साधारण विधेयक में आ गए। बस इतनी ही सी बात है। अगर किसी साधारण विधेयक को पास करना हो तो हम किसी भी सदन में शुरू कर सकते हैं, लोकसभा में या फिर राज्यसभा में। ठीक है, किसी अनुमति की आवश्यकता नहीं है। दूसरी बात, साधारण विधेयक हमने एक और देखा था विधेयक का प्रकार पिछली क्लास में कि सरकारी विधेयक हो सकता है और प्राइवेट मेंबर बिल भी हो सकता है। सरकारी विधेयक किसको बोलते हैं, ध्यान पर है ना क्लास जो पिछली क्लास थी। सरकारी विधेयक और गैर सरकारी या फिर प्राइवेट मेंबर बिल, दोनों में अंतर क्या है? दोनों में अंतर बस इतना है कि अगर कोई मंत्री ने बिल पेश किया है तो फिर वो सरकारी विधेयक है, और मंत्री के अलावा कोई भी अन्य सांसद जो मंत्री नहीं है, भले ही वो सत्ता पक्ष का हो, अगर वो मंत्री नहीं है और उसने बिल पेश किया है तो वो प्राइवेट मेंबर बिल है। ठीक है, तो साधारण विधेयक सरकारी विधेयक भी हो सकता है और प्राइवेट मेंबर बिल भी हो सकता है, गवर्नमेंट और प्राइवेट मेंबर बिल कुछ भी हो सकता है। जब किसी एक सदन में साधारण विधेयक ले आया गया, प्रस्तुत किया गया, तो अब उसमें क्या किया जाएगा प्रोसेस? उसका प्रोसेस होता है कि सदन में तीन रीडिंग्स होती हैं, थ्री रीडिंग्स। फर्स्ट रीडिंग में क्या होता है? पहला वाचन, ठीक है, फर्स्ट रीडिंग। फर्स्ट रीडिंग में बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है, प्रस्तुत कर दिया जाता है केवल कि अध्यक्ष महोदय इस विषय में इस उद्देश्य से मैं बिल प्रस्तुत करना चाहता हूं। अध्यक्ष महोदय ने स्वीकार कर लिया तो फिर बिल पेश हुआ। पेश होने के बाद फर्स्ट रीडिंग में इसको गैजेट में, सरकारी राजपत्र में या सरकारी गैजेट में इसका प्रकाशन हो जाता है। फर्स्ट रीडिंग का इतना ही काम है। तो बेसिकली यहां इंट्रोडक्शन हो रहा है। सेकंड रीडिंग जो सबसे महत्वपूर्ण है, ठीक है, सेकंड रीडिंग के भी तीन सब स्टेज, कौन कौन से? सेकंड रीडिंग में ही बिल को क्लॉज बाय क्लॉज देखा जाता है और क्लॉज बाय क्लॉज क्या संशोधन उसमें आ रहे हैं, उन संशोधनों को स्वीकार किया जा रहा है या नहीं, ठीक है, उस पर वोटिंग होती है। तो चर्चा और वोटिंग क्लॉज बाय क्लॉज होता है। सेकंड रीडिंग इसलिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेज है। फर्स्ट रीडिंग में क्या हुआ, सिर्फ इंट्रोड्यूस कर दिया गया। सेकंड रीडिंग में एक एक क्लॉज पर बातचीत की गई और एक एक क्लॉज पर बातचीत करते हुए, चर्चा करते हुए एक एक क्लॉज का वोटिंग हो गया, खंडवार वोटिंग हो गया। और थर्ड में हम पूरे बिल पर स्वीकृति या अस्वीकृति की बात करते हैं, उसमें संशोधन नहीं होता, ठीक है, और क्लॉज बाय क्लॉज नहीं देखा जाता, पूरे बिल को सदन स्वीकार कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये थर्ड रीडिंग है। तो <clears throat> second reading में लेकिन तीन स्टेज हैं। तीन स्टेज कौन कौन से हैं? पहला स्टेज है साधारण बहस वाली अवस्था, ठीक है, जनरल डिस्कशन होगा इसमें पूरे बिल को लेकर। अभी भी इसमें क्लॉज बाय क्लॉज नहीं जा रहे हैं।
ठीक, सेकेंड रीडिंग का जो साधारण बहस हुआ, अब इसके बाद एक संभावना ये बन सकती है कि भाई इसको किसी समिति के पास भेजने की जरूरत नहीं है, इसके उपबंध इतने टेक्निकल नहीं है कि किसी समिति से इस पर चर्चा कराई जाए, उसकी समीक्षा कराई जाए और कुछ सुझाव मांगा जाए। तो साधारण बहस के बाद हम सीधे विचार अवस्था में जा सकते हैं, यानी कंसिडरेशन वाली अवस्था में जा सकते हैं, उस पर वोटिंग करा सकते हैं। लेकिन मान लीजिए साधारण बहस के बाद तय हुआ कि भाई इससे कहीं सेलेक्ट कमेटी या फिर ज्वाइंट कमेटी को भेजना है या फिर पब्लिक के लिए इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है पब्लिक डोमेन में, तो ये तीनों ऑप्शन हो सकते हैं। साधारण बहस के बाद एक समिति अवस्था आ सकती है। अगर साधारण बहस के बाद ये तय हुआ कि भाई इसको समिति के पास भेजना है, तो समिति के पास सेलेक्ट कमेटी को भेज सकते हैं। सेलेक्ट कमेटी मतलब उसी सदन की कमेटी, प्रवर समिति, या फिर ज्वाइंट कमेटी को भेज सकते हैं जो इस पर विचार करे इसके क्लॉज पर और सुझाए कि इसमें क्या संशोधन किए जा सकते हैं, क्या हटाया जा सकता है, क्या जोड़ा जा सकता है। यहाँ वोटिंग नहीं हो रही है, ये सिर्फ कमेटी से रिकमेंडेशन लिया जा रहा है और उसके बाद कंसिडरेशन में डाला जाएगा, विचार वाली अवस्था में, थर्ड में, और फिर इसमें क्लॉज बाय क्लॉज वोटिंग हो जाएगी। जब ये वाली वोटिंग हो गई, हर उपबंध को चर्चा करके वोटिंग कर लिया गया, तब थर्ड रीडिंग में इस पर वोटिंग होती है, चर्चा और वोटिंग, कि भाई संपूर्ण। और अच्छा ध्यान क्या रखना है, यहां जब कंसिडरेशन में लिया गया सारे संशोधन वगैरह जब वोटिंग हुए तो संशोधन स्वीकार हुए नहीं हुए, उस पर वोटिंग यही हो गई सेकंड रीडिंग में। अब थर्ड रीडिंग में संशोधनों को का स्कोप खत्म हो गया, वो सेकंड रीडिंग में हो गया। थर्ड रीडिंग में क्या होगा, पूरे बिल को स्वीकार करें या ना करें इस पर चर्चा होगी और वोटिंग हो जाएगी और बिल पारित हो जाएगा सदन से, अगर पास हो जाता है। ठीक है, जब यहां से थर्ड रीडिंग हो गया, तीनों रीडिंग, इसका मतलब बिल पारित हो गया। जब पारित हो गया तो मान लीजिए लोकसभा से पारित हुआ है तो राज्यसभा में चला जाएगा, और राज्यसभा से पारित हुआ है तो फिर लोकसभा में भेजा जाएगा। फिर दूसरा सदन क्या करेगा, अगर लोकसभा से इस तीन रीडिंग की प्रोसेस से पारित कर दिया गया तो अब राज्यसभा में चला गया, तो राज्यसभा में भी सेम प्रोसेस अपनाया जाएगा। सेम प्रोसेस का मतलब तीनों रीडिंग यहां फिर से होंगी, तीन रीडिंग्स। ठीक है, अब राज्यसभा के पास ऑप्शन है कि या तो वो जैसा लोकसभा ने भेजा है वैसे ही इसको स्वीकार कर ले, पारित कर दे, कोई अमेंडमेंट ना सुझाए। तो अगर राज्यसभा ने कोई अमेंडमेंट नहीं सुझाया तो क्या होगा, बिल दोनों सदनों से पारित हो जाएगा। तो एक संभावना तो ये हो गई राज्यसभा में जाने के बाद। ध्यान रखिएगा कि राज्यसभा में भी तीनों रीडिंग होगी इसी तरीके से। राज्यसभा के पास एक ऑप्शन है कि भाई जैसे लोकसभा ने भेजा है वैसे ही पारित कर दे। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, कुछ संशोधनों के साथ पारित कर दे। अगर कुछ संशोधनों के साथ पारित किया गया है तो ये वापस लोकसभा जाएगा। अगर लोकसभा ने इन संशोधनों को स्वीकार कर लिया तो फिर ये दोनों सदनों से पारित मान लिया जाएगा। लेकिन एक और कंडीशन हो सकता है, हो सकता है लोकसभा इन संशोधनों से जो राज्यसभा ने किए हैं उसको एक्सेप्ट नहीं किया। अगर ऐसा हुआ तो गतिरोध की स्थिति आ गई। गतिरोध का मतलब, डेडलॉक का मतलब अब प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ रही है। गतिरोध का मतलब क्या हुआ, रास्ते में गतिरोध है, आगे नहीं जा सकते। तो अब ये विधेयक आगे नहीं बढ़ सकता, इसलिए इसको डेडलॉक बोलते हैं, गतिरोध बोलते हैं। तो अगर एक कंडीशन हुआ कि वैसे ही पारित कर दिया तब तो दोनों सदनों से पारित ही हो गया, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। दूसरा कंडीशन ये हो सकता है कि भाई लोकसभा को अमेंडमेंट के साथ भेजा गया और लोकसभा ने उन अमेंडमेंट्स को स्वीकार कर लिया, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, तो ये दोनों सदनों से पारित हो जाए। तीसरी कंडीशन ये है कि लोकसभा को भेजा लेकिन लोकसभा उन संशोधनों पर सहमत नहीं है, ठीक, तो क्या स्थिति हुई, गतिरोध की स्थिति हुई। गतिरोध की गतिरोध की ये हो गई कि भाई लोकसभा के पास गया, संशोधन करके गया और संशोधनों पर लोकसभा की सहमति नहीं है, तो गतिरोध की स्थिति बन गई है। ऐसे में अनुच्छेद एक सौ आठ का प्रयोग किया जा सकता है। फिर एक कंडीशन ये हो सकता है कि भाई राज्यसभा ने कुछ भी नहीं किया, कोई प्रक्रिया नहीं की उस पर, ना संशोधित किया ना स्वीकार किया, और छह महीने तक उसने कोई निर्णय नहीं लिया। और ये छह महीना कैसे काउंट होगा? ठीक वैसे ही जैसे साठ दिन वाला मैंने कहा था ना कि मैं इतने विस्तार से इसलिए बता रहा हूं क्योंकि साठ दिन अनुपस्थिति का मतलब लगातार साठ दिन अनुपस्थित होना नहीं है, बल्कि उसमें वो लगता है कि भाई अगर सदन सत्र का अवसान हो गया है तो वो समय काउंट नहीं होता, या फिर लगातार चार दिन तक अगर वो एडजर्न रहा, स्थगित रहा, तो अनुपस्थिति में काउंट नहीं होगा। वैसे ही छह महीने का भी जो वक्त है, ये ऐसा नहीं है कि आज छह महीना पूरा हुआ, पिछले छह महीने से मार्च से लेके अगला छह महीना, ऐसा नहीं होता। जब सत्र अवसान में नहीं है तो वो डेज काउंट नहीं होंगे। चार दिन से ज्यादा अगर सत्र स्थगित है तो वो भी डेज काउंट नहीं होंगे। तो छह महीने की ये जो प्रक्रिया है, छह महीने तक अगर कोई निर्णय नहीं लिया राज्यसभा ने तो भी ये गतिरोध की स्थिति हो गई, यानी बात आगे नहीं बढ़ रही। ठीक है, अगर बात आगे नहीं बढ़ रही है तो फिर एक सौ आठ का रास्ता खुल गया। ठीक, बात स्पष्ट है, समझ में आ रही है ना बात? तो जब हम अनुच्छेद एक सौ आठ पढ़ेंगे तो इसके सारे टर्म्स कंडीशंस को समझ लेंगे। अगर दोनों सदनों से बिल पारित हो गया तो फिर जाएगा राष्ट्रपति के पास कंसेंट के लिए, प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए। मैं हमेशा कंसेंट बोल देता हूं, कंसेंट का मतलब होता है सहमति, एसेंट बोलते हैं, एसेंट का मतलब होता है अनुमति, ठीक है, स्वीकृति। तो सही शब्द है एसेंट। तो राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए जाएगा, ठीक है। और अगर राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर कर दिया तो बिल बन गया एक्ट, विधेयक बन गया अधिनियम। राष्ट्रपति के पास क्या क्या ऑप्शन है आप जानते हैं। वो विधेयक को स्वीकार कर सकता है, अस्वीकार कर सकता है, पुनर्विचार के लिए एक बार लौटा सकता है, एक ही बार लौटा सकता है। अगर फिर से सदन ने वापस पारित करके भेज दिया तो नहीं लौटा सकता। और वीटो का इस्तेमाल, पॉकेट वीटो का इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि लिखा हुआ है कि यथाशीघ्र राष्ट्रपति अपनी सहमति उस पर या फिर अपना निर्णय देगा। तो यथाशीघ्र का कोई मतलब नहीं होता है, इसलिए जितने दिन चाहे वो पॉकेट में रख सकता है। तो ये सारी चीजें साधारण विधेयक के बारे में। अब एक सवाल है कि भाई ये साधारण विधेयक क्यों कह रहे हैं हम बार बार? इसलिए क्योंकि धन विधेयक में राज्यसभा के पास शक्तियां नहीं है और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल, संविधान संशोधन विधेयक में दोनों ही सदनों से अलग अलग विशेष बहुमत से पारित कराना अनिवार्य है और उसमें राष्ट्रपति की शक्तियों में भी अंतर है। इसलिए हम बार बार कह रहे हैं कि भाई ये साधारण विधेयक को पास कराने का तरीका हुआ क्योंकि इसमें राज्यसभा के पास सारी शक्तियां हैं, बराबर की शक्तियां हैं। ठीक है, चलिए अब हमें असली बात करनी है भाई धन विधेयक और वित्त विधेयक के बारे में। धन विधेयक वित्त विधेयक वाकई बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, इसमें कोई दो राय नहीं है और ये कंफ्यूजन क्रिएट करता ही करता है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए कि एक क्रिकेटर्स की टीम है पूरी, ठीक है, बहुत सारे प्लेयर्स हैं इसमें। इन क्रिकेटर्स की टीम में से कहा गया है कि भाई ये जो ग्यारह लोग खेलेंगे, अगर ये ग्यारह लोग अगर खेले तो इसी को सिर्फ कहेंगे हम Indian cricket team, Indian cricket team. दूसरा, एक बनी है I P L की टीम, इसमें इंडियन क्रिकेट टीम वाले मेंबर्स भी रहेंगे कुछ, इंडियन क्रिकेट टीम वाले भी कुछ मेंबर हैं, प्लस और भी मेंबर्स हैं इस हब में से, और भी मेंबर्स। और तीसरे तरह की एक टीम है जिसमें इंडियन क्रिकेट टीम वाले कोई भी मेंबर नहीं है, ठीक है, कोई भी इंडियन क्रिकेट टीम वाला मेंबर नहीं है इसमें, ठीक। बात स्पष्ट समझ लीजिए, तीन कंडीशंस हैं, ए बी सी, ठीक है। क्रिकेटर्स की एक पूरी लिस्ट है हमारे पास, पूरे देश के क्रिकेटर उसमें हैं। बात किसकी हो रही है? क्रिकेट की हो रही है। इसमें फुटबॉलर नहीं है, इसमें हॉकी वाले नहीं है, सिर्फ किस कौन है? क्रिकेटर्स, केवल क्रिकेटर्स, ठीक है। इन क्रिकेटर्स में से पर्टिकुलर ग्यारह लोगों का नाम दिया गया है कि ये ग्यारह लोग या इनमें से कोई भी अगर खेलता है वो इंडियन क्रिकेट टीम का पार्ट है, दूसरा कंडीशन है कि इन इंडियन क्रिकेट टीम वालों के साथ अगर कोई और भी खेलता है, यहां एक्सक्लूसिव है भाई, या तो ये ग्यारह खेलेंगे या इनमें से कोई एक भी खेलेगा, लेकिन इनके साथ और कोई नहीं खेलेगा। ये ग्यारह खेलें, पांच खेलें, सात खेलें, एक खेले, इसको कहेंगे कि भाई ये इंडियन क्रिकेट टीम का स्ट्रक्चर है, इसमें और कोई खिलाड़ी नहीं आ सकता है इन ग्यारह के अलावा। ठीक है। दूसरी बात, एक ऐसी टीम बनी है जो I P L खेल रही है जिसमें और लोग तो खेलेंगे ही, कुछ इंडियन क्रिकेट टीम वाले खिलाड़ी भी आ सकते हैं। इसके कुछ खिलाड़ी यहां खेल सकते हैं, प्लस और भी खिलाड़ी रहेंगे। और तीसरी बात, तीसरे वाले जो टीम में भेजा गया है दिलीप ट्रॉफी के लिए, उसमें कहा गया है कि भाई कोई भी इंडियन वाला खिलाड़ी इंडियन क्रिकेट टीम का हिस्सा इसमें नहीं खेलेगा, यहां इंडियन क्रिकेट टीम का कोई नहीं खेलेगा। अब मैं पूछूं कि समझ आ रहा है, तो क्या समझ आ रहा है इससे? किसी को कुछ समझ आ रहा है? इस उदाहरण से कोई बता सकता है क्या समझ आ रहा है? अनुराग ने कहा सर आ रहा है। क्या आ रहा है बताइए? अनु गुप्ता ने कहा कुछ नहीं आ रहा है। Satwik Yadav no sir. Aniruddha Prasad yes sir. Priya अभी नहीं सर लेकिन आ जाएगा। अनुराग द्विवेदी ने कहा मैं समझ गया सर। अमूल्या नो सर, बस क्रिकेट टीम में डिफरेंस समझ आ रहा है। संतोष यादव कुछ भी नहीं sir. Sir complete M Laxmikant कराएंगे। हाँ भाई कराएंगे, वो तो कराएंगे ही, अभी तो ये सवाल है ना। चलिए कोई बात नहीं, समझ आ जाएगा, समझ आएगा तो हमेशा के लिए समझ आ जाएगा। एक बार और सुनिए ये ज्ञान, या फिर ऐसे समझ लीजिए, सिर्फ क्रिकेटर्स की टीम है, बहुत सारे क्रिकेटर्स हैं यहां, ठीक है।
जितने भी देश के वित्त से जुड़े हुए विषय हैं, जितने भी वित्त से जुड़े हुए विषय हैं, वो ये हब है। ठीक, वित्त विधेयक, जितने भी वित्त से जुड़े हुए विषय हैं ये सारे यहां हैं। इनमें से अनुच्छेद एक सौ दस के तहत कहा गया है कि इन सात पॉइंट्स से जुड़े हुए अगर विषय हैं, वो सातों हो या कोई एक हो, उसके साथ कुछ मिक्स नहीं होना चाहिए। वो इंडियन क्रिकेट टीम वाला है, जो ग्यारह लोग भेज दिए गए ना इंडियन क्रिकेट टीम में, उसमें से एक खेले, दो खेले, पांच खेले, दस खेले, ग्यारह खेले, ठीक है, लेकिन उसके साथ कोई और नहीं खेलेगा, ये सिर्फ वही सेलेक्टेड लोग खेलेंगे। यानी इन सात पॉइंट्स में से कोई एक पॉइंट हो, कोई एक विषय हो, दो हो, सातों हो, वो एक्सक्लूसिवली अनुच्छेद एक सौ दस में धन विधेयक के अंतर्गत आएगा। ठीक, अगर इस टीम में से कोई खेल रहा है और साथ में कुछ और लोग भी खेल रहे हैं तो I P L की टीम बनी है। ये I P L की टीम का मतलब क्या हुआ? अगर धन विधेयक वाले ये सात पॉइंट्स, ये विषय धन विधेयक वाले अनुच्छेद एक सौ दस वाले वो शामिल हों, लेकिन उसके साथ साथ एक सौ दस वालों के साथ साथ अन्य विषय भी मौजूद हों, तो फिर ये हुआ फाइनेंशियल वित्त विधेयक श्रेणी एक। ठीक, तो अगर अनुच्छेद एक सौ दस वाले विषय प्लस अन्य विषय जिस भी विधेयक में होंगे, वो क्या हुआ? वो हुआ वित्त विधेयक श्रेणी एक।
श्रेणी एक या वित्त विधेयक एक कह लीजिए। लेकिन धन विधेयक का कोई भी मामला अगर नहीं हो, सिर्फ कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया यानी भारत की संचित निधि पर भारित व्यय, चार्ज्ड एक्सपेंडिचर, क्या होता है ये? तीन तरह के फंड होते हैं भारत सरकार के। तीन तरह के फंड कौन कौन है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया यानी भारत की संचित निधि, भारत सरकार का जितना इनकम आता है, ठीक है, जो भी कलेक्शन होता है, जो भी खर्च होता है, ये सब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से किया जाता है। दूसरा अकाउंट होता है लोक लेखा, पब्लिक अकाउंट। पब्लिक अकाउंट का मतलब क्या है? जो भी डिपॉजिट्स होते हैं, जैसे प्रोविडेंट फंड्स हो गए, ठीक है, बाकी सेविंग्स हो गए, आप पैसा जमा करते हैं ना, सेविंग्स करते हैं, प्रोविडेंट फंड में पैसा डालते हैं, पेंशन स्कीम में पैसा डालते हैं, ठीक है, ये पैसा कहाँ जाता है? ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में नहीं जाता, ये इनकम नहीं है, ये तो आपका पैसा है, आपका पैसा जो सरकार इस्तेमाल करती है, लेकिन पैसा तो आपका है। इनकम का मतलब क्या हुआ? आय, आपने कमाया, ठीक है, टैक्स कलेक्ट किया, उसमें से फिर वापस तो आपको देना नहीं। यहां पब्लिक अकाउंट है ये, जिसमें आपके डिपॉजिट्स हो गए, पेंशन के पैसे हो गए, सेविंग्स के पैसे हो गए, ये सब कहां जा रहा है? पब्लिक अकाउंट में जा रहा है। तो एक फंड हो गया भारत में, भारत की संचित निधि, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, जो सरकार का अकाउंट है, जिसमें सरकार के सारे इनकम हैं, कलेक्शंस हैं, खर्च हैं, रेवेन्यू है, ये सब कहाँ आ रहा है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में। दूसरा अकाउंट हो गया लोक लेखा अकाउंट, लोक लेखा यानी पब्लिक अकाउंट, जिसमें पब्लिक का जो भी डिपॉजिट वगैरह है सब कुछ यहां पर आ रहा है। और तीसरा अकाउंट है आकस्मिकता निधि यानी कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया।
ठीक है, आकस्मिकता जैसे नाम से ये पता चल रहा है कि भाई इमरजेंसी फंड है। और इसका कस्टोडियन कौन है? इसका कस्टोडियन है प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के बिहाफ पर वित्त मंत्रालय का जो सेक्रेटरी है, वित्त सचिव है, वो इसको डील हैंडल करता है, संचालित करता है। ठीक है, आकस्मिकता निधि का मतलब ही क्या हुआ कि भाई मान लीजिए कि कोई ऐसी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया ऐसी चीज है जिससे बिना अप्रोप्रिएशन बिल ले आए, विनियोग विधेयक के, आप पैसा एक पैसा निकाल नहीं सकते। ठीक है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया आकस्मिक निधि है, कभी ऐसी जरूरत पड़ गई तो भाई इस फंड से पैसा दे दिया जाएगा कि चलो खर्च करो, बाद में इसका हिसाब किताब करके और उसको संसद से पास करा लेना, लेकिन फिलहाल के लिए खर्च करो। तो तीन तरह की ये फंड है, निधियां हैं। ये जो भारत की संचित निधि है, इसमें एक वर्ड आता है भारित व्यय, यानी चार्ज्ड एक्सपेंडिचर। इसका क्या मतलब है? भारित व्यय का मतलब है कि जैसे राष्ट्रपति को परिलब्धियां देना है, भत्ते देने, जो भी संवैधानिक महत्वपूर्ण पद हैं, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को वेतन देना है। अब कभी ऐसा हो सकता है ना, और ये सारा काम कैसे होता है? ये सारा काम बजट की प्रक्रिया जब हम देखेंगे तो देखेंगे कि बजट पास करा करा के होता है ना, पैसा तो सबका हिसाब है, ऐसा नहीं है एक भी पैसा इधर उधर नहीं हो सकता। भाई जितना खर्च होना है सब कुछ पास होना है संसद से। तो फिर कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि राष्ट्रपति का वेतन से संबंधित कोई प्रावधान संसद ने पास नहीं किया तो क्या होगा? लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो भारित व्यय का हिस्सा है, चार्ज्ड एक्सपेंडिचर का हिस्सा है, मतलब ये फिक्स है। जैसे आप अपना बजट बनाते हैं ना कि भाई ये तो फिक्स अमाउंट है, जैसे रेंट, रेंट तो देना ही देना है, बाकी चीजों में कटौती की जा सकती है, रेंट तो देना ही है, रेंट को लेकर कोई बात नहीं होगी। कोचिंग की फीस देनी ही देनी है। भारित व्यय ऐसा है कि संवैधानिक पदों पे जो आसीन लोग हैं उनके जो उपलब्ध परिलब्धियां हैं, वेतन हैं, भत्ते हैं, ये सब चार्ज्ड एक्सपेंडिचर है। इसका मतलब है कि इस पर कभी भी वोटिंग नहीं हो सकती, मतदान नहीं किया जा सकता, वोटिंग का कोई प्रावधान नहीं है, ये खर्च तो होता ही है, होना ही है। राष्ट्रपति को इतना पैसा जाना है, जाना ही है, उस पर कभी भी मतदान नहीं किया जा सकता है, तो उसको बोलते हैं चार्ज्ड एक्सपेंडिचर। ठीक है, तो तीसरे टाइप की जो बात है उसमें कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के चार्ज्ड एक्सपेंडिचर, भारित व्यय से संबंधित अगर विषय हैं तो वो है वित्त विधेयक दो, श्रेणी दो। ठीक है, अब देखिए फिर से समझ लीजिए, क्रिकेट वाला एग्जाम्पल पहले देख लीजिए और फिर इसको देख लीजिए। अच्छा एक बात बताइए, ये सारे क्रिकेटर्स हैं, ये ग्यारह लोग जो यहां खेल रहे हैं ये भी क्रिकेटर्स हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये सारे जो क्रिकेटर्स हैं इन्हीं में से ग्यारह लोगों को निकालकर यहां क्रिकेटर बनाया गया है, इंडियन क्रिकेट टीम का क्रिकेटर हो गया, ठीक है, इंडियन क्रिकेट टीम के लिए वो लोग खेलेंगे। तो ये पूरा ही वित्त विधेयक है। वित्त विधेयक में से कुछ विषयों को निकालकर कहा गया है कि भाई अगर ये विषय होंगे तो ये धन विधेयक होंगे। यानी क्या हुआ कि धन विधेयक बेसिकली वित्त विधेयक ही हैं। धन विधेयक क्या है? वित्त विधेयक हैं। लेकिन अगर कोई वित्त विधेयक है, यहां जो और लोग हैं, कोई वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं है, ये तय है। मतलब इसमें से इंडियन क्रिकेट टीम में जो लोग खेल रहे हैं ये क्रिकेटर ही हैं, इसमें तो डाउट ही नहीं है। लेकिन इंडियन क्रिकेट टीम में खेलने वाला व्यक्ति किसी भी हाल में कहीं और नहीं खेलता, ठीक है। तो आप दोनों एग्जाम्पल में इसे कोरिलेट कर पाएंगे। अब देखिए धन विधेयक वित्त विधेयक है, इससे क्या बात निकल रही है कि वित्त विधेयक के प्रकार हैं तीन। कौन कौन से प्रकार हैं वित्त विधेयक के? वित्त विधेयक तीन तरह के होते हैं। पहला धन विधेयक। धन विधेयक का मतलब सिर्फ इतना है, अनुच्छेद एक सौ दस में वर्णित विषय अगर हैं तो वो धन विधेयक है। वित्त विधेयक श्रेणी एक, एक सौ सत्रह एक से ये पता चलता है। इसमें क्या होगा? वित्त विधेयक वाले विषय, मनी बिल वाले विषय प्लस अन्य विषय, ठीक है। और वित्त विधेयक श्रेणी दो, इसमें क्या होगा? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पर भारित व्यय, चार्ज्ड एक्सपेंडिचर से जुड़ा हुआ विषय। ठीक है, अब बताइए कितने लोगों को अभी तक ये पूरी बात समझ में आई? ये कहां है? एक सौ सत्रह तीन में। बताइए कितने लोगों को बात समझ में आ गई, क्या अंतर है तीनों में? फिर इसके बाकी अंतरों को देखेंगे। जिन लोगों को नहीं आ रही थी बात, अब समझ में आ गई कि क्रिकेट वाला एग्जाम्पल दरअसल हम अपने सोचने के प्रोसेस को सीधा करने के लिए ऐसे एग्जाम्पल्स लेते हैं। जनरली आप धन विधेयक और वित्त विधेयक को बिल्कुल अलग अलग समझते हैं, ये नहीं समझ पाते कि वित्त विधेयक का ही एक रूप है धन विधेयक। वित्त विधेयक के ही कुछ विषयों को निकाल कर कर दिया गया है कि अगर ये विषय रहेंगे तो इसको धन विधेयक कहेंगे। ठीक है, समझ में आ गई सबको बात? चलिए, जिनके दिमाग में नहीं गया वो एक बार रिपीट कर दीजिए। तो एक बार रिपीट कर देते हैं, चिंता मत कीजिए, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है भी ये, इसलिए एक बार रिपीट करना बनता है। मैं एग्जाम्पल से ही रिपीट करता हूं आपको। पहला एग्जाम्पल ये है कि भाई यहां एक खेल, पर्टिकुलर खेल के बहुत सारे खिलाड़ी हैं, क्रिकेटर्स मान लीजिए हैं, सारे क्रिकेटर्स का एक हब बना हुआ है। इस हब में से कहा गया है कि ये कुछ क्रिकेटर्स ऐसे हैं जो जब भी खेलेंगे इंडियन क्रिकेट टीम के लिए खेलेंगे, भले पांच खेलें, सात खेलें, ग्यारह खेलें या एक खेलें। ग्यारह लोगों की एक टीम बना दी गई है कि इसमें से अगर एक भी खेल रहा है और उसके साथ और कोई नहीं खेल रहा है, इंडियन क्रिकेट टीम वाला ही प्लेयर खेल रहा है, अगर दो खेल रहे हैं तो इंडियन क्रिकेट टीम वाले प्लेयर ही खेल रहे हैं, इनके साथ और कोई नहीं खेल रहा है, तो ये इंडियन क्रिकेट टीम कहलाएगी। दूसरा, एक I P L की टीम बनाई गई है जिसमें इंडियन क्रिकेट टीम में से कोई खेल सकता है और साथ में अन्य लोग भी खेल सकते हैं, अन्य क्रिकेटर्स भी खेल सकते हैं। तीसरा, इसमें निश्चित तौर पर इंडियन क्रिकेट टीम वाला कोई नहीं खेलेगा। ठीक है, अब इसको विधेयक पर देख लीजिए। वित्त से जुड़े सभी विषय वित्त विधेयक हैं। वित्त विधेयक तीन तरीके के होते हैं। वित्त से जुड़े सभी विषयों में कुछ विषयों को कह दिया गया है अनुच्छेद एक सौ दस के अधीन कि अगर ये विषय, इनमें से कोई एक विषय या ज्यादा विषय अगर सिर्फ वही हैं विधेयक में, तो ये धन विधेयक की श्रेणी में आएगा। दूसरा, अगर मनी बिल अनुच्छेद एक सौ दस वाले प्रावधान तो हैं ही, विषय हैं ही, उनके साथ अगर कोई अन्य विषय भी शामिल है तो इसको मनी बिल नहीं कहेंगे, इसको कहेंगे वित्त विधेयक श्रेणी वन एफ बी वन। ठीक है। तीसरा, अगर चार्ज्ड एक्सपेंडिचर के बारे में बात होगी, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से के चार्ज्ड एक्सपेंडिचर यानी भारत की संचित निधि पर भारित व्यय से जुड़े हुए विषय होंगे, तो ये वित्त विधेयक श्रेणी दो की बात है। यहां अनुच्छेद एक सौ सत्रह एक में इसका जिक्र है, एक सौ सत्रह तीन में इसका जिक्र है। ध्यान रखिए, यहां इंडियन क्रिकेट टीम से कोई भी नहीं खेलेगा, यानी मनी बिल वाला कोई भी विषय इसमें नहीं रहेगा। जबकि वित्त विधेयक श्रेणी एक में मनी बिल वाले भी विषय रहेंगे, साथ में अन्य विषय भी रहेंगे। लेकिन वित्त विधेयक श्रेणी दो वाले में चार्ज्ड एक्सपेंडिचर के से जुड़े हुए विषय रहेंगे और कोई भी मनी बिल वाला विषय नहीं रहेगा। इसका मतलब ऐसे विधेयक जो फाइनेंस वित्त विधेयक श्रेणी दो के विधेयक हैं, उसमें अनुच्छेद एक सौ दस का कोई विषय शामिल नहीं होगा। अब स्पष्ट है? तो निष्कर्ष क्या निकला कि धन विधेयक, वित्त विधेयक तीन तरीके के होते हैं। धन विधेयक जो अनुच्छेद एक सौ दस में बता दिया गया है। क्रिकेटर्स तीन तरह की टीम में खेल रहे हैं, इंडियन क्रिकेट टीम धन विधेयक, I P L Indian cricket team के खिलाड़ी प्लस अन्य खिलाड़ी, धन विधेयक के मैटर्स प्लस अन्य मैटर्स, और दिलीप ट्रॉफी जिसमें इंडियन क्रिकेट टीम का कोई नहीं है, तो वित्त विधेयक श्रेणी दो जिसमें कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर चार्ज एक्सपेंडिचर से जुड़े हुए विषय रहेंगे और कोई भी ऐसा विषय नहीं होगा जो अनुच्छेद एक सौ दस से संबंधित हो। अब एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए, सबको क्लियर है? जल्दी से बताइए कमेंट में।
आज आप लोग बहुत सुस्त नजर आ रहे हैं, क्या बात है? जल्दी जल्दी कीजिए कमेंट ताकि आगे बढ़ें जल्दी से। क्लियर है, चलिए क्रिस्टल क्लियर है, गुड। अब आप कभी भूलेंगे नहीं। जनरली ये वाला सेगमेंट आप भूल जाते हैं, इसमें कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है। तो अब पूरी तरह से आपको ये बात क्लियर हो गई है। अब आइए देख लेते हैं एक सौ दस में क्या क्या चीजें लिखी हैं, ठीक है। एक सौ दस धन विधेयक की परिभाषा। इस अध्याय के प्रयोजनों के लिए कोई विधेयक धन विधेयक समझा जाएगा यदि उसमें केवल केवल निम्नलिखित सभी या किन्हीं विषयों से संबंधित उपबंध हैं। ठीक है, सभी भी हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। किसी कर का, टैक्स का अधिरोपण, टैक्स को लगाना, टैक्स लगाना, उत्सादन खत्म करना, समाप्त करना, परिहार माफी, छूट, परिवर्तन ऑल्टरेशन, ऑल्टर करना, उसमें चेंजेस करना, या रेगुलेशन विनियमन। अगर ये सारे विषय हैं, किसी कर का को लगाना, हटाना, खत्म करना, उसको ऑल्टर करना, उसको रेगुलेट करना, इससे जुड़े हुए विषय होंगे तो वो धन विधेयक की बात हो रही है। भारत सरकार द्वारा धन उधार लेने का या कोई ऐसी गारंटी भारत सरकार ने अगर दिया है उसको रेगुलेट करना, या फिर भारत सरकार द्वारा अपने ऊपर ली गई या ली जाने वाली कोई वित्तीय बाध्यता है, कोई ऑब्लिगेशन है, फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन है अगर, तो फिर इन सब से संबंधित विधि का संशोधन अगर करना है तो वो धन विधेयक से संबंधित है। ठीक है, तो भारत सरकार अगर धन उधार लेती है तो ये धन विधेयक का इशू है, या फिर कोई गारंटी देना है भारत सरकार को, उसको रेगुलेट करना हो तो ये धन विधेयक का पार्ट है। या भारत सरकार ने अपने ऊपर कोई ऐसा ऑब्लिगेशन ले लिया है या लेने वाला है, भारत सरकार लेने वाली है, उससे संबंधित जो भी विधि है अगर उस विधि को अमेंड करना है तो ये सब धन विधेयक के अंतर्गत। अब ये एक एक चीजें आपको याद नहीं होंगी, लेकिन जो हमने बेसिक पढ़ लिया है उसको ध्यान रखना है, क्योंकि ऐसे सवाल पूछता नहीं है। फिर भारत की संचित निधि, मैंने बताया तीन तरह की निधियां हैं, या आकस्मिकता निधि। तो भारत की संचित निधि या आकस्मिकता निधि की कस्टडी की बात है, अभिरक्षा हो अगर, या फिर ऐसे किसी फंड में धन जमा करना हो या उसमें से धन निकालना हो, ऐसा कोई विधेयक जो इन सारे मकसद से ले आया जाएगा। किन मकसद से? भारत के कंसोलिडेटेड फंड या फिर आकस्मिकता निधि कंटिजेंसी फंड के कस्टडी में कुछ बदलाव करने हो या कस्टडी से रिलेटेड हो, या ऐसे किसी फंड में धन जमा करना हो या उससे पैसा निकालना हो, ऐसे सारे विधेयक धन विधेयक के अंतर्गत आएंगे अनुच्छेद एक सौ दस के तहत। भारत की संचित निधि में से धन का विनियोग, हम बजट जब पढ़ेंगे तो देखेंगे कि विनियोग विधेयक लिया जाता है। विनियोग विधेयक जब अधिनियम बन जाता है तब जाकर फाइनली भारत सरकार कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से एक चवन्नी भी उसके बाद ही निकाल सकती है, अदरवाइज नहीं निकाल सकती है। ठीक है, तो विनियोग का मतलब है कि भाई संचित निधि में से पैसा निकालने की बात हो अगर, तो ये भी विनियोग विधेयक ले आकर, और वो क्या होगा, धन विधेयक होगा। किसी व्यय को भारत की संचित निधि पर भारित व्यय घोषित करना हो या ऐसे किसी व्यय की रकम को बढ़ाना हो, भाई पहले से जो है वो तो है ही, मान लीजिए किसी नए व्यय को घोषित करना है कि ये चार्ज एक्सपेंडिचर है, ठीक है, इस पर वोटिंग नहीं होगी, तो वो धन विधेयक है। या फिर कोई ऐसा व्यय है ऑलरेडी कि ये भारित व्यय है बट उसकी रकम को बढ़ाना है, तो भी ये धन विधेयक की श्रेणी में। भारत की संचित निधि या भारत के लोक लेखा यानी पब्लिक अकाउंट में धन प्राप्त करना या ऐसे धन की अभिरक्षा यानी कस्टडी या फिर उसको निर्गमन या संघ या राज्य के लेखाओं की संपरीक्षा मतलब सेंटर या स्टेट के अकाउंट्स का ऑडिट का मामला हो, ये सारे मामले भी किसमें आएंगे, धन विधेयक में। और उपखंड क से लेकर च तक विनिर्दिष्ट किसी विषय का आनुषंगिक कोई विषय हो तो फिर ये भी धन विधेयक के अंतर्गत आएगा। अच्छा ध्यान रखिए, ये एक एक चीज आपको याद नहीं करनी है। दूसरी बात, धन विधेयक के अंतर्गत आएगा कि नहीं ये कौन तय करेगा, लोकसभा का अध्यक्ष तय करेगा और उसका निश्चय अंतिम होगा। जैसे आधार बिल किसी ने लिखा, आधार बिल को लेकर बहुत ज्यादा सवाल उठाए गए, क्यों उठाए गए वो हम आगे देखेंगे।
ठीक है, तो आपको मोटे तौर पर क्या याद रखना है कि भाई टैक्स याद रहेगा, टैक्सेशन से रिलेटेड हटाना हो, लगाना हो, चेंज करना हो, छूट देनी हो, रेगुलेट करना हो, भारत सरकार जो पैसा उधार ले रही है उससे जुड़ी हुई का कोई बात हो, कोई फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन ले रही है या फिर लेने वाली है, उससे जुड़ा हुए विधि में, उससे जुड़े हुए विधि में संशोधन करना हो, तो ये सब धन विधेयक के इश्यूज हैं। ठीक है, और साथ में क्या कह दिया है, एक स्कोप खोल दिया है कि भाई क से लेकर च तक जितना भी बात बताया गया है उससे जुड़ा हुआ कोई और भी विषय होगा तो वो भी धन विधेयक में आ जाएगा। कौन तय करेगा? लोकसभा का स्पीकर। कोई विधेयक केवल इस कारण से धन विधेयक नहीं समझा जाएगा कि वह जुर्मानों या फिर अन्य शास्तियों यानी दंड, धन से जुड़े हुए अन्य जुर्मानों का अधिरोपण का अथवा अनुज्ञप्तियों के लिए फीसों की या की गई सेवाओं के लिए फीसों की मांग या उनके संदाय का उपबंध करता है, अथवा इस कारण धन विधेयक नहीं समझा जाएगा कि वह किसी स्थानीय प्राधिकारी यानी लोकल अथॉरिटी या फिर लोकल बॉडी द्वारा स्थानीय प्रयोजन के लिए किसी कर के अधिरोपण, उत्सादन, परिहार, परिवर्तन या विनियमन का उपबंध करता है। यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कैसे पूछा जा सकता है? अगर आपसे पूछे कि भाई किसी कर के उत्सादन के लिए, मतलब लगाने, हटाने, चेंज करने, ऑल्टर करने, रेगुलेट करने के लिए जो विधेयक आएगा वो अनुच्छेद एक सौ दस की परिभाषा के अंतर्गत धन विधेयक होगा। लेकिन अगर आपसे कोई पूछ दे कि भाई किसी लोकल अथॉरिटी द्वारा या लोकल बॉडी द्वारा कर का उत्सादन करने के लिए, हटाने के लिए, इन सब चीजों के लिए अगर कोई विधेयक आएगा तो वो धन विधेयक समझा जाएगा अनुच्छेद एक सौ दस के तहत, तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक सौ दस का दो साफ साफ कहता है तीन कंडीशंस। पहला, कोई भी ऐसा विधेयक धन विधेयक नहीं समझा जाएगा जिसमें सिर्फ जुर्माने की बात है, जुर्माने से जुड़ी हुई बातें, ठीक है, या अन्य धनीय शास्तियों के को लगाने की बात हो, दंड जुर्माना लगाने की बात हो, या फिर फीस या की गई सेवाओं के लिए फीसों की मांग का विषय हो, और या किसी लोकल अथॉरिटी या फिर लोकल बॉडी के द्वारा किसी कर का, किसी टैक्स का इम्पोज करना, हटाना, ये सब चेंज करना, ऑल्टर करना, रेगुलेट करना, लोकल बॉडी लोकल अथॉरिटी के लिए ये जो टैक्स के इम्पोजिशन और हटाने और ऑल्टरेशन की बात है, ये सब धन विधेयक इसलिए नहीं समझा जाएगा। ठीक है, तो ये एक सौ दस का दो कह रहा है।
यदि यह प्रश्न उठता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, तो उस पर लोकसभा के अध्यक्ष का विनिश्चय अंतिम होगा। जब धन विधेयक अनुच्छेद एक सौ नौ के अधीन राज्यसभा को पारित किया जाता है और जब वह अनुच्छेद एक सौ ग्यारह के अधीन अनुमति के लिए राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है, तो दो बातें पता चली। एक सौ नौ में क्या दिया होगा? एक सौ नौ में दिया होगा कि भाई धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा के पास क्या पास, ठीक है, राज्यसभा को जाएगा तो क्या करेगा राज्यसभा। दूसरी बात, अनुच्छेद एक सौ ग्यारह के अधीन ही अनुमति मिलेगी राष्ट्रपति से, हमने देखा है जैसे विधेयक जाता है। तो जब धन विधेयक को राज्यसभा के लिए भेजा जाएगा, लोकसभा से पारित कर दिया गया, राज्यसभा के पास भेज दिया गया, तो फिर उस कंडीशन में प्रत्येक धन विधेयक पर लोकसभा के अध्यक्ष के हस्ताक्षर सहित प्रमाण पृष्ठांकित किया जाएगा, मतलब ये प्रमाणित किया जाएगा कि ये धन विधेयक है। कब? लोकसभा से पास हो गया, ठीक है, पारित हो गया, राज्यसभा को भेजा गया, और जब राज्यसभा को भेजा गया और जब प्रेसिडेंट को भेजा गया तो लोकसभा अध्यक्ष उसके पहले क्या करेगा? धन विधेयक पर लिख कर भेजेगा, प्रमाणित करके भेजेगा कि भाई ये धन विधेयक है, ठीक है। फिर एक सौ नौ देख लीजिए, धन विधेयक राज्यसभा में पूरा स्थापित नहीं किया जाएगा, प्रस्तुत नहीं किया जाएगा, मतलब सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में प्रस्तुत किया जाएगा। धन विधेयक लोकसभा द्वारा पारित किए जाने के बाद राज्यसभा को उसकी सिफारिशों के लिए पारित किया जाएगा। ध्यान रखिए यहां शब्द है सिफारिश, सिफारिश का मतलब संशोधन नहीं। राज्यसभा की बस इतनी ही शक्ति है धन विधेयक के संबंध में कि वो रिकमेंड करे जो भी उसके सुझाव है। उसके लिए भी चौदह दिन का वक्त दिया जाता है। चौदह दिन के वक्त के भीतर वो रिकमेंडेशंस के साथ लोकसभा को वापस कर दे और लोकसभा उस रिकमेंडेशन को माने ना माने लोकसभा की मर्जी है, तो पारित हो गया वो। अगर इसने चौदह दिन के भीतर कोई सिफारिश नहीं भेजी है तो ऐसे भी पारित समझा जाएगा। वही ये लिख रहा है कि जब धन विधेयक लोकसभा द्वारा पारित करने के बाद राज्यसभा को उसकी सिफारिशों के लिए भेजा जाएगा और राज्यसभा विधेयक की प्राप्ति की तारीख से चौदह दिन की अवधि के भीतर विधेयक को अपनी सिफारिशों सहित लोकसभा को लौटा देगी और ऐसा होने पर लोकसभा राज्यसभा की सभी या किन्हीं सिफारिशों को स्वीकार या अस्वीकार कर सकता है। मतलब क्या हुआ? मतलब यह हुआ कि भाई लोकसभा से जब धन विधेयक पास हो गया और राज्यसभा को गया तो पहली चीज तो क्या कह रहा है कि भाई प्रमाणित करना पड़ेगा किसको?
जब प्रेसिडेंट के पास जाएगा वो प्रमाणित करके भेजना पड़ेगा लोकसभा स्पीकर को कि ये धन विधेयक है। एक बात। दूसरी बात यहां क्या कह रहा है कि राज्यसभा सिर्फ और सिर्फ सिफारिश भेज सकता है, यानी संशोधन नहीं कर सकता इसमें, और अस्वीकार भी नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि लिखा हुआ है कि चौदह दिन के भीतर उसको सिफारिशों के साथ वापस करना है। अगर ये चौदह दिन के भीतर सिफारिशों के साथ वापस करता है, लोकसभा की मर्जी है सिफारिश माने या फिर ना माने, स्वीकार कर दे या फिर अस्वीकार कर दे। यदि लोकसभा राज्यसभा की किसी सिफारिश को स्वीकार कर लेती है तो धन विधेयक राज्यसभा द्वारा सिफारिश किए गए और लोकसभा द्वारा स्वीकार किए गए संशोधनों सहित दोनों सदनों द्वारा पारित किया गया समझा जाएगा। ठीक है। यदि लोकसभा राज्यसभा की किसी भी सिफारिश को स्वीकार नहीं करती तो भी धन विधेयक पारित समझा जाएगा। यदि लोकसभा द्वारा पारित और राज्यसभा को उसकी सिफारिशों के लिए पारित धन विधेयक चौदह दिन की अवधि के भीतर लोकसभा को नहीं लौटाया जाता तो उक्त अवधि की समाप्ति पर दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाएगा। अब मतलब क्या हुआ? दिमाग का दही हो गया। देखिए, मतलब ये हुआ, पहली चीज, मनी बिल हमेशा सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही पेश किया जाएगा, राज्यसभा में नहीं। पहली बात, सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में, ठीक है। दूसरी बात, राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति अनुमति से किया जाता है इसको, यह भी नोट कर लीजिए, जरूरी है इसके लिए। तीसरी बात, लोकसभा से पारित होने के बाद जब ये आगे बढ़ेगा राज्यसभा और उसके बाद प्रेसिडेंट के पास फाइनली जाएगा, लोकसभा स्पीकर इसको प्रमाणित करेगा कि यह धन विधेयक है। ठीक है, प्रमाणित करना जरूरी है लोकसभा स्पीकर के द्वारा। और मनी बिल है या नहीं, ये लोकसभा स्पीकर की शक्ति है, ये बताएगा कि भाई मनी बिल है भी या नहीं, यानी इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष पर है कि मनी बिल है कि नहीं।
जब लोकसभा ने इसको राज्यसभा के लिए भेज दिया तो राज्यसभा के पास बहुत ही सीमित शक्ति है। क्या शक्ति है? लोकसभा से पारित होकर राज्यसभा के पास गया, इसके पास चौदह दिन का वक्त दिया गया है इसके बीच में अपने सिफारिशें भेजने के लिए, रिकमेंडेशन भेजने के लिए, संशोधन करने के लिए नहीं। यानी क्या हुआ, सिर्फ और सिर्फ सिफारिश भेज सकता है, ये अस्वीकार नहीं कर सकता उसको, ठीक है, इसमें कोई संशोधन नहीं कर सकता, सिर्फ क्या कर सकता है, सिफारिश कर सकता है। अब ये जब सिफारिश कर देगा तो लोकसभा की मर्जी है उन सिफारिशों को माने या ना माने। अगर नहीं मानती है फिर भी पास हो गया, पारित हो गया, ठीक है। अगर मान जाती है तो संशोधनों के साथ वो पारित हो जाएगा मानने पर, और नहीं मानने पर भी पारित होगा। अगर मान लीजिए चौदह दिन तक राज्यसभा ने कोई सिफारिश नहीं भेजा तो भी ये दोनों सदनों से पारित माना जाएगा, ठीक है। ऐसा क्यों किया गया है? ऐसा इसलिए किया गया है कि भाई धन विधेयक इतना महत्वपूर्ण है कि अगर धन विधेयक में राज्यसभा को शक्ति दे दी गई और राज्यसभा में सरकार का बहुमत नहीं हुआ और धन विधेयक वहां अटक गया, तो सोचिए भारत सरकार एक रुपया खर्च नहीं कर पाएगी, क्योंकि बजट में जो विनियोग विधेयक है, वित्त विधेयक है, ये सारे विधेयक धन विधेयक के अंतर्गत आते हैं और इसके बिना तो आप फंड से एक पैसा नहीं निकाल सकते, तो फिर सरकार, देश चलेगा कैसे? इसलिए राज्यसभा को सीमित शक्ति दी गई है इसमें, ठीक है। चलिए अब देख लीजिए जल्दी से दस मिनट में क्या क्या चीजें हैं। धन विधेयक के संबंध में लोकसभा अध्यक्ष का निर्णय अंतिम होता है, पहली बात। धन विधेयक सिर्फ लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है, राष्ट्रपति की पूर्व सिफारिश से ही प्रस्तुत कर सकते हैं, केवल मंत्री ही प्रस्तुत कर सकते हैं। यानी हमेशा ये एक सरकारी विधेयक होगा, कोई सांसद जो मंत्री नहीं है वो पेश नहीं कर सकता धन विधेयक, ठीक है। राज्यसभा धन विधेयक में संशोधन नहीं कर सकती, अस्वीकार नहीं कर सकता। सिफारिश करने के लिए अधिकतम चौदह दिन का समय राज्यसभा को दिया गया है। अगर वो चौदह दिन के भीतर सिफारिश नहीं करता है फिर भी दोनों सदनों से पारित है। सिफारिश के साथ भेज देता है लोकसभा को, लोकसभा की मर्जी है माने ना माने, दोनों कंडीशन में पारित। पहले लोकसभा अध्यक्ष उसको प्रमाणित करेगा, पृष्ठांकित करेगा कि यह धन विधेयक है। राष्ट्रपति धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता और संयुक्त सत्र नहीं हो सकता। पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता, हमने जब देखा था ना आर्टिकल एक एक एक, तो हमने क्या देखा था, धन विधेयक को छोड़ता, क्योंकि गतिरोध की स्थिति आएगी नहीं, इसमें लोकसभा को सुपर पावर बनाया गया है। वित्त विधेयक अनुच्छेद एक सौ सत्रह, वित्त से जुड़े सभी विधेयक जैसे राजस्व, व्यय, कर लगाना, ये सब वित्त विधेयक हैं। सभी धन विधेयक वित्त विधेयक होते हैं, लेकिन सभी वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं होते हैं। वित्त विधेयक दरअसल तीन प्रकार के होते हैं, धन विधेयक, वित्त विधेयक श्रेणी एक, वित्त विधेयक श्रेणी दो। और अनुच्छेद एक सौ सत्रह एक के तहत अगर हम देखें वित्त विधेयक श्रेणी एक को, तो उसमें मनी बिल अनुच्छेद एक सौ दस वाले प्रावधान भी शामिल होंगे, लेकिन अन्य प्रावधान भी, अन्य विषय भी शामिल होंगे, तो इसको हम कह देंगे फाइनेंस बिल श्रेणी एक, वित्त विधेयक श्रेणी एक। जबकि वित्त विधेयक श्रेणी दो में मनी बिल वाला कोई भी प्रावधान शामिल नहीं होगा, इसमें कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर चार्ज्ड एक्सपेंडिचर से जुड़ा हुआ प्रावधान होगा। ठीक है, तो अनुच्छेद एक सौ दस में शामिल विषयों के साथ कुछ अन्य विषय जो धन विधेयक की परिधि से बाहर हैं, अगर कोई ऐसा विधेयक है ना, भाई विधेयक क्या है, डॉक्यूमेंट है, इस डॉक्यूमेंट में अगर इस तरीके की चीजें हैं कि ये सिर्फ सात पॉइंट्स हैं, ठीक है, जो अनुच्छेद एक सौ दस में दिया गया है, या इस सात में से कोई दो पॉइंट्स हैं, चार पॉइंट्स हैं, तो ये अनुच्छेद एक सौ दस के तहत धन विधेयक हो गया। अगर इस डॉक्यूमेंट में कुछ पॉइंट्स हैं जो अनुच्छेद एक सौ दस वाले हैं, लेकिन बाकी कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो अन्य चीजों से जुड़े हुए हैं, साधारण कानूनों से जुड़े हुए हैं, तो ये वित्त विधेयक श्रेणी एक हो गया। और अगर इसमें मनी बिल वाला कोई भी नहीं है, सिर्फ कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर चार्ज एक्सपेंडिचर से जुड़ा हुआ है, तो ये वित्त विधेयक श्रेणी दो हो गया। दो मामलों में धन विधेयक के समान है ये, कौन? वित्त विधेयक श्रेणी एक। दो ही मामले हैं जिसमें ये धन विधेयक के समान है। कौन कौन से मामले? पहला, राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति इसमें भी चाहिए पेश करने के लिए। दूसरा, ये भी सिर्फ लोकसभा में ही जाएगा। क्यों ऐसा है? क्योंकि इसमें भी मनी बिल वाले कुछ तो हैं ही ना प्रावधान, ठीक है। मनी बिल बेसिकली सरकार की पॉलिसी के लेवल की बात है। अगर ऐसे बिल पास नहीं हुए तो सरकार संसद में, लोकसभा में विश्वास में है, इस पर डाउट खड़ा हो जाएगा, इस्तीफा देना पड़ जाएगा। तो अगर वित्त विधेयक श्रेणी एक में दो मामले में ये धन विधेयक के समान है। पहला, राष्ट्रपति की पूर्व सिफारिश चाहिए, और दूसरा, ये सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही प्रस्तुत कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए, बस इतना ही है। लोकसभा में प्रस्तुत करने के बाद जब राज्यसभा जाएगा तो राज्यसभा में इसके लिए बराबर शक्ति है, धन विधेयक वाला मामला नहीं है। राज्यसभा के पास वैसी ही शक्तियां हैं जैसे साधारण विधेयक के संबंध में शक्तियां हैं। ठीक है। वित्त विधेयक श्रेणी दो समझ लीजिए साधारण विधेयक, कोई खास बात नहीं है। ऐसे विधेयकों में भारत की संचित निधि पर भारित व्यय संबंधी उपबंध होते हैं, लेकिन ऐसा कोई विषय नहीं होता जिसका संबंध अनुच्छेद एक सौ दस से हो। दूसरी बात, साधारण विधेयक की तरह ही सारी इसके प्रयोग होते हैं, जैसे साधारण विधेयक पास होता है वैसे पास होगा, इसमें दोनों बराबर शक्ति में है। केवल एक विशेष बात है कि दोनों सदनों को पारित करने के पहले राष्ट्रपति की सिफारिश इसमें लेनी पड़ती है। ठीक है, राष्ट्रपति की, भाई वित्त विधेयक श्रेणी एक में क्या था, राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति चाहिए, पूर्व सिफारिश चाहिए। लेकिन वित्त विधेयक श्रेणी दो में है साधारण विधेयक की तरह पास कीजिए, बस ये है कि पारित करने के पहले दोनों सदनों को राष्ट्रपति की सिफारिश लेनी पड़ती है। तो ये पूरा धन विधेयक और वित्त विधेयक का कॉन्सेप्ट है। अगली जब क्लास होगी तो हम एक तीनों का अंतर लेकर चलेंगे, दस मिनट में तीनों का अंतर देख लेंगे, लेकिन इस क्लास को जरूर रिवाइज कर लीजिएगा, अगर रिवाइज नहीं करेंगे तो सारा उड़ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। कुलदीप सिंह पूछ रहे हैं किसको किसको समझ में आया, चलिए बता दीजिए किसको किसको समझ में आया। वित्त विधेयक एक में संशोधन हो सकता है, एकदम हो सकता है, राज्यसभा को बराबर शक्ति है। चलिए बताइए जल्दी से कि किसको किसको बात समझ में आ गई, तो फिर क्लास खत्म करें। सबको समझ आया ऑब्वियसली, ठीक है, अच्छी बात है, गुड। चलिए, सबसे अच्छी बात है कि अभी तक एक भी कमेंट ऐसा नहीं आया कि मुझे कुछ भी नहीं समझ में आया, सबको सब समझ में आ गया, ये बहुत अच्छी बात है। अगली बार जो अगली क्लास होगी उसके पहले इसको रिवाइज कीजिएगा, लक्ष्मीकांत जरूर पढ़ लीजिएगा, और उसके बाद अगले में हम लोग इस तीनों का अंतर देखकर फिर आगे बढ़ेंगे।